Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा, आपका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। और आज हम बात करेंगे, जी हाँ, हिंदी में आपका 100 नंबर बिल्कुल पक्का होगा, 100% इस बात की मेरी गारंटी है। सबसे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो आज का वीडियो लाइक टारगेट केवल केवल 1000 वीडियो लाइक टारगेट है। और मैं आशा करता हूं कि जो 1000 वीडियो लाइक टारगेट है ना, ये ज़रूर से ज़रूर आप सभी बच्चे ज़रूर से ज़रूर करवा देंगे। 1000 वीडियो लाइक टारगेट बहुत बड़ा टारगेट नहीं है, बहुत छोटा अमाउंट है। एक एक अगर उंगली रखेंगे तो 1000 लाइक टारगेट हो जाएगा। और हाँ, इसका जो Pdf है ना, इसका Pdf है ना, वो हमारे टेलीग्राम चैनल SKM study पे मिलेगा, SKM study मिलेगा। और आपका कमेंट था कि लास्ट फाइव ईयर के सर आप क्या करिए, पेपर सोल्यूशन करवा दीजिए, लास्ट फाइव ईयर का पेपर सोल्यूशन। तो मैं आपको लास्ट फाइव ईयर का पेपर जो सोल्यूशन है मैं मैं पूरा पूरा करवा दूंगा, उसकी टेंशन आप लोग बिल्कुल मत लीजिएगा, मैं पूरा पूरा करवा दूंगा। बस आप केवल अपने पढ़ाई फोकस कीजिए। हिंदी में सौ का सौ टारगेट मेरा है दिलाने का। हिंदी, बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री पूरी क्लासेस आपकी अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर चलाई जा रही है। तो इसलिए केवल आप लोग पढ़ाई फोकस कीजिए, बाकी किसी चीज़ पे आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। केवल आपको फोकस होना चाहिए किस पे, पढ़ाई पे, ठीक है ना। तो इस पेपर को देख लें, 100% आपका इसी पैटर्न पर पेपर रहेगा। ये जो पेपर मैं यहाँ पे लेके आया हूँ ये सन 2020 का है और 70% सिलेबस के अकॉर्डिंग सन 2022 का है, 70% सिलेबस के अकॉर्डिंग 100 नंबर का पूर्णांक होता है। तीन घंटे 15 मिनट का आपको समय दिया जाता है, जो 15 मिनट होता है प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए। देखिएगा, मान लीजिए आप हिंदी में आप कुछ भी पढ़े नहीं हैं, जी हाँ, बिल्कुल भी आप हिंदी में पढ़े नहीं हैं अभी तक, तो सोच रहे होंगे सर हम कैसे आखिरकार करेंगे जब हिंदी में अभी हमने पढ़ाई ही नहीं किया है, तो हम कैसे अच्छे इसमें मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो इसी पर ये वीडियो होने वाला है डेडिकेटेड। साथ ही साथ अगर इसको देखते हैं तो ये समझ लीजिए सौ नंबर पाना बहुत ही सिंपल हो जाएगा, बहुत ही सिंपल तरीके से आप सौ नंबर ये आसानी से स्कोर कर पाएंगे। तो जो प्रारंभ के पंद्रह मिनट है ये परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित रहेगा कि आप सबसे पहले पन, जो पंद्रह मिनट तक है अपने प्रश्न पत्र को पढ़िए। और दूसरा, इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं और दोनों खंडों के सभी प्रश्नों के उत्तर देना आपका क्या रहेगा, अनिवार्य रहेगा। इसमें दो खंड रहेंगे, खंड क रहेगा और क्या रहेगा, एक खंड ख रहेगा। तो इसमें दो खंड दिए गए रहेंगे, खंड क और खंड ख, दो खंड दिए रहेंगे। हर एक खंड कितने अंकों का होगा, तो 50-50 अंकों का हर एक खंड होगा कि भैया 50 अंकों का आपका रहेगा। आप अच्छे से आप इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए, तो 50-50 अंक के रहेंगे। तो सबसे पहला खंड जो पहला प्रश्न रहेगा यहाँ पे बहुविकल्पी रहेगा। अब देखिएगा इन बहुविकल्पी को याद करने का तरीका, जरा देखिएगा इन बहुविकल्पी को याद करने का तरीका क्या रहने वाला है, पैटर्न थोड़ा मैं आपको नीचे आके समझाना चाहूँगा। इन बहुविकल्पी को कैसे आप याद करेंगे।
क्योंकि बहुविकल्पी याद करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यह दस अंकों का आपका बहुविकल्पी पूछा जाता है। देखिए अब हम पहले प्रश्न को, जो पहला वाला प्रश्न था, पहले में दो प्रश्न आएंगे, क ख, और कितने अंकों का रहेगा, दस अंकों का रहेगा, क्योंकि दस बहुविकल्पी रहेंगे तो दस अंक आपको मिलेंगे। तो देखिएगा पहला वाला मैं यहाँ पे पांच से क्यों जोड़ रहा हूँ, क्योंकि आप देखेंगे तो वहां पे कवि आएगा या लेखक आएगा, उनकी कृति या फिर रचनाएं पूछेगा। तो जब आप लेखक का जीवन परिचय याद कर, करेंगे ना, लेखक का क्या याद करेंगे, जीवन परिचय। देखिए यहाँ पे दिया है ना, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनके प्रमुख कृतियों का उल्लेख कीजिए। क्योंकि जब आप लेखक के कृतियां याद करेंगे, जीवन परिचय याद करेंगे, तो जाहिर सी बात है बहुविकल्पी भी हो जाएगा। हाँ, तो जब आप लेखक का जीवन परिचय याद कर रहे हैं, कृतियां याद कर रहे हैं, तो उसी समय उनके जितने भी कृति हैं सब याद कर लें। जितने भी याद कर लेंगे उतना आपको हेल्प करेगा बहुविकल्पी में, क्योंकि वहां पे यही प्रश्न था। थोड़ा आप देख लीजिए खुद से, पहले मैं इसको टॉप पे लिख जाता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इन्होंने दिया है कि वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति है मेरी असफलताएं, मातृभूमि, आधे अधूरे या फिर आखिरी चट्टान। देखिए वासुदेव शरण अग्रवाल से जुड़ी हुई यहाँ पे प्रश्न पूछा गया कि नहीं, ये बताइए। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने ये भी दिया है कि लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियों का उल्लेख करिए। तो जो वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं यहाँ पर भी आए और उसमें भी आए। तो जब आप इनका जीवन परिचय याद कर रहे हो तो उसी समय इनकी जितनी भी कृतियां हैं सब याद कर लें बस। तो आपको बहुविकल्पी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका बहुविकल्पी यहीं से हो जाएगा। आपको करना क्या है, जब आप लेखक का कृतियां याद कर रहे हैं तो उसी समय जितनी भी इनकी कृतियां हैं सारी सारी आप याद कर लें जीवन परिचय याद करते समय, ताकि आपको बहुविकल्पी दस नंबर आपको ऐसे ही फ्री में आप लेके चले जाएंगे। जी हाँ, आपको बहुविकल्पी के लिए बिल्कुल मेहनत करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो लेखक और कवि से ही बनेगा। इसी प्रकार वास डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का जब जीवन परिचय याद कर रहे हो तभी उनकी कृतियां याद कर ले। एपीजे अब्दुल कलाम का, जितने भी आपके हैं। अब ऐसा नहीं है, अब आप एक थोड़ा सा मेहनत ये करिएगा कि बहुविकल्पी रटना छोड़िए, आप जितने भी आपके बुक में लेखक दिए गए हैं जितने भी, क्योंकि इस बार सत्तर परसेंट सिलेबस है तो सिलेबस में कटौती की गई है, तो बहुत ज़्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जितना भी दिया गया केवल उतना ही पढ़ लें। सत्तर परसेंट सिलेबस के आधार पर कितने ज़्यादा से ज़्यादा आप कह सकते हैं पाँच या छह लेखक होंगे, केवल उन्हीं को पढ़ लीजिए और आपको पढ़ने की जरूरत पड़ेगी नहीं। पाँच छः पढ़ लेंगे काम हो जाएगा। तो इनका जब आप देखिए, अब इसमें आपके दो फायदे होंगे, यहाँ से आपका बहुविकल्पी भी तैयार हो जाएगा, यहाँ से क्या होगा, जब आप पाँच से छः ये तैयार करेंगे तो यहाँ से आपका बहुविकल्पी भी तैयार हो जाएगा, और बहुविकल्पी के साथ साथ यहाँ पर आपका जीवन परिचय और कृतियां भी तैयार हो जाएंगी। तो जब जीवन परिचय और कृतियां, सोचिए पांच लेखक और पांच कवि का जीवन परिचय तैयार है तो कोई एक भी जीवन परिचय छूटेगा क्या? नहीं छूटेगा, क्योंकि यहाँ पे पांच अंकों का लेखक का आएगा और पांच अंकों किसका आएगा? कवि का आएगा। तो पांच धन पांच, पांच लेखक पांच कवि, अब प्लस दस अंक बहुविकल्पी, तो बीस नंबर आपका ऐसा ही टारगेट हो गया। यानी कि एक तीर से दो निशाना करिए। जब लेखक का जीवन परिचय याद कर रहे होंगे, जब कवि का जीवन परिचय याद कर रहे होंगे, तो उनकी कृतियां भी उसी समय आपको क्या करना है, उनकी रचनाएं भी उसी समय आपको याद कर लेना है, ताकि इस बहुविकल्पी के लिए आपको एक्स्ट्रा समय ना देना पड़े। इसी जीवन परिचय और जो जीवन परिचय है तैयार करते समय आपका बहुविकल्पी भी हो जाएगा। क्या ये टिप्स किसी ने अभी तक बताया था क्या आपको पढ़ने का? कोई भी नहीं बताया है। कमेंट कर दीजिए किसी ने बताया था क्या? कोई भी नहीं बताया है। यह केवल केवल आपको SKM study YouTube channel पे मिल रहा है। केवल केवल कहाँ मिल रहा है? SKM study YouTube channel पे ही मिल रहा है। और कमेंट कर दीजिए कि जी नहीं सर, बिल्कुल भी किसी ने अभी तक हम लोगों को ये टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं बताया है, ठीक है ना। तो 20 नंबर आपका यहीं से क्लियर हो गया। मैंने यहाँ पे दो, एक पहला वाला क्लियर करा दिया, एक पांचवा वाला प्रश्न के लिए क्लियर करा दिया, और दोनों से आपके 20 अंक आपके ऐसे ही मिल जाएगी। आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। क्या पड़ेगी क्या आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत? बिल्कुल भी आपको नहीं पड़ेगी। बस आप इतना ही कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे जीवन परिचय जितने भी थे मैं बता दिया, हाँ कैसे क्या करना है, अभी इनका तरीका भी मैं बता दूंगा कैसे क्या पढ़ना है। चलिए अब हम लोग यहाँ पे दूसरा वाले प्रश्न पे आते हैं, देख लेते हैं। तो दूसरा वाला भी ऐसी हो जाएगा, दूसरा वाला भी ऐसी हो जाएगा, दूसरे वाले के लिए ही बस बहुविकल्पी पढ़िएगा, काम खत्म। ये जीवन परिचय याद करेंगे, हो जाएगा। चलिए तीसरा वाला देखिए, जो तीसरा वाला है ना, तीसरा वाला है ये क्या है आपका, ये गद्यांश पर आधारित प्रश्न आएगा। क्या आएगा? गद्यांश पर आधारित प्रश्न आएगा। अब इसको कैसे तैयार करेंगे, इसको कैसे तैयार करेंगे? तो जो गद्यांश होते हैं, आप कुछ नहीं पढ़े रहेंगे तब भी आप ये समझ लीजिए सत्तर परसेंट लिख लेंगे, बचेगा तीस परसेंट जोड़ के लिख लेंगे, बचेगा तीस परसेंट जोड़ के लिख लेंगे। हाँ, तो ये कितने अंकों का आएगा? ये आपके दस अंकों का आएगा। कितने अंकों का आएगा? दस अंकों का आएगा, क्योंकि इसमें पांच प्रश्न बनेंगे, प्रत्येक प्रश्न दो अंकों का रहेगा और दस अंकों का आपका आएगा। ये जो गद्यांश रहेगा, गद्यांश यहाँ पे क्या है? भूमि का निर्माण देवों ने किया है। मैं पूरा पूरा करवा दूंगा आज, आपका एक भी छूटेगा नहीं। जितने गद्यांश है ना चैप्टर वाइज आपका मैं पूरा करा दूंगा, एक एक चैप्टर करवाऊंगा, कोई छूटने छूटेगा नहीं। ये मत समझिए कि कोई छूटेगा, पूरा पूरा मैं करवाऊंगा।
वह अनंत काल से है। उसे भौतिक रूप, सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना हमारा आवश्यक कर्तव्य है। भूमि के पार्थिव स्वरूप के प्रति हम जितने अधिक जागरूक होंगे उतना ही हमारी राष्ट्रीयता बलवती हो सकेगी। यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचारधाराओं की जननी है। जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं जुड़ी वह निर्मूल होती है। राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी उतना ही राष्ट्रीय भावनाओं का अंकुर पल्लवित होगा। इसलिए पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की आद्योपांत जानकारी प्राप्त करना, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को पहचानना आवश्यक धर्म है। तो यहाँ पे पांच प्रश्न बनेंगे। भूमि का निर्माण किसने किया? भूमि का निर्माण देवों ने किया। वह कब से है? वह अनंत काल से है। देखिएगा अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होगा, लाड लो, देख लीजिए, आप भी देख लीजिए। यहीं पे इसके उत्तर आपको यहीं पे मिलेगा। उन्होंने पूछा कि भूमि का निर्माण किसने किया, वह कब से है? तो भूमि का निर्माण देवों ने किया है, वह अनंत काल से। बस ये आपका पहले का उत्तर हो गया। जो यहाँ पे मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ये आपका क्या हो गया, ये पहले का उत्तर हो गया। ये पहले का आपका क्या हो गया, उत्तर हो गया, जहाँ पे मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, ठीक है ना। और आपका नहीं, बस यही, ये आपका क्या हो गया, आपका उत्तर हो गया कि भूमि का निर्माण देवों ने किया है, वो कब से है, वो आपका अनंत काल से। ये आपका क्या हो गया, पहले का उत्तर हो गया। फिर यहाँ पे है, यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में किसकी जननी है? यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में किसकी जननी है? तो ये जो प्रश्न है ना, इस प्रश्न का उत्तर इसी में छुपा हुआ है। ये इस प्रश्न का उत्तर इसी में छुपा हुआ है। तो इसमें आप एक बार पढ़ लेंगे तो पूरा का पूरा आपको आता हुआ चला जाएगा, कोई और आपको कहीं से लाना नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। फिर रेखांकित अंशों का व्याख्या कीजिए। अब रेखांकित अंश देखिए यहाँ पे, जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं जुड़ी वह निर्मूल होती है। राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी अधिक गहरी होंगी उतनी राष्ट्रीय भाव, राष्ट्रीय भावों का अंकुर पल्लवित होगा। देखिएगा इसको क्या करना है, बढ़ा चढ़ा के लिखना है। जैसे कि आप कोई बात बोल दिया कि यार वो आपको उल्टी सीधी बातें, आपके बारे में उल्टी सीधी बातें कर रहा था, तो आप क्या करते हैं, आप उसको थोड़ा बढ़ा चढ़ा के बताते हैं ही नहीं कि यार वो आपको ये बोल रहा था, वो आप आपके साथ कर देगा। मतलब कि बात बोला एक परसेंट और आप बात कितना बना रहे हैं, वो बोला एक ही परसेंट, आप उसको हंड्रेड परसेंट बातों में कन्वर्ट कर दे रहे हैं। कितने परसेंट बातों में कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट बातों में कन्वर्ट करके बता रहे हैं। तो ये सब क्या है, ये सब यही है, ये सब यही है।
अगला यहाँ पे उपयुक्त गद्यांश के पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए। पाठ का शीर्षक और लेखक कौन है इसको आपको लिखना रहेगा। बस इसमें से एक करना रहेगा, दोनों नहीं करना है। यहाँ पे दो दिए रहेंगे, एक देख लीजिए यहाँ से यहाँ तक दिए हैं। अब इस पे भी एक डेडिकेटेड मैं वीडियो बना दूंगा कि गद्यांश पद्यांश कैसे आपको हल करना है। सबसे पहले गद्यांश भी बनाऊंगा, फिर आपका पद्यांश बना दूंगा। भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद वैरागियों की पलटन खड़ी की थी। असल में मार मदन का भी नामांतरण है। कैसा मधुर और मोहक साहित्य उन्होंने दिया, पर न जाने कभी यक्षों के वज्रप्राणी नामक देवता और वैराग्य प्रवण धर्म में घुसे और बोधिसत्वों के शिरोमणि बन गए। फिर वज्रयान का अपूर्व धर्म मार्ग प्रचलित हुआ। ते रत्नों में मदन देवता ने आसान पाया। वह एक अजीब आंधी थी, इसमें बुद्ध बह गए और शैव बह गए, सख्त बह गए। उन दिनों श्री सुंदरी साधन तत्पारायण योगश्च भोगश्च कच्छ एव की महिमा प्रतिष्ठित हुई और काव्य और शिल्प के मोहक अशोक ने अभिचार में सहायता दी। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे पांच प्रश्न बना है। पांच प्रश्न क्या बना है कि भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद क्या किया। जो भगवान बुद्ध थे उन्होंने मार विजय के बाद क्या किया, तो भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद एक वैरागियों की पलटन खड़ी कर दी। भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद क्या किया, तो इसका उत्तर यही तो है ना कि भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद वैरागियों की एक पलटन खड़ी कर दी। तो सारे प्रश्न के उत्तर इसी में है, आपको अलग से नहीं ढूंढना पड़ेगा। लेकिन बस यही थोड़ा सा याद करना है कि आपका यह किस चैप्टर से है, हाँ, और लेखक का नाम क्या है, बस इसी पे आपको थोड़ा डेडिकेटेड होकर मेहनत करना है, बाकी आपका इसी हो जाएगा। बोधिसत्व का शिरोमणि कौन बन गया, बोधिसत्व और अभिसार शब्दों का अर्थ स्पष्ट कीजिए, रेखांकित अंश का व्याख्या कीजिए, तो आपका ऐसे ही हो जाएगा। उसके बाद ऐसी पद्यांश आ जाएगा। ये जो पद्यांश है, मैंने पिछले साल अभी सन 2022 का जो एग्जाम हुआ था उसमें खूब अच्छे से मैंने सबको बताया था, और जो जो बंदे पढ़ के गए थे वो पूरा का पूरा नंबर स्कोर किए हुए थे। जितने भी बच्चे थे वो ए टू जेड जितने बच्चे हमारे क्लासेस को लिए थे सारे के सारे उन्होंने पद्यांश में गद्यांश में अच्छे नंबर स्कोर किए थे, क्योंकि इन सारे हम पद्यांश गद्यांश को बार बार रिपीट किए हुए थे। ऐसा नहीं था कि केवल मैं एक बार बता दिया। जो अभी आया था कि पृथ्वी का निर्माण देवों ने किया है उस पर, और ये आपके जो यहाँ पे पद्यांश दिया है इसको मैं बार बार रिपीट किया था। और देखिए वो बोर्ड में पूछा भी गया, ऐसा नहीं है कि वो बोर्ड में पूछा नहीं गया, वो बोर्ड में फिर आपका पूछा भी गया और बच्चे करके भी आए थे। और जो बच्चे हमारे क्लासेस से पढ़ के गए थे वो पूरा 10 में 10 स्कोर किए, 10 में 10 स्कोर किए गद्यांश में भी और 10 में 10 स्कोर किए पद्यांश में भी। तो देखिए यहाँ पे पद्यांश क्या है आपका, मेरे प्यारे नवजलद से।
कंज से नेत्र वाले जाके आए न मधुबन से आओ न भेजा संदेशा, मैं रो रो के प्रिय प्रिय विरह में से बावली हो रही हूँ, जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे। फिर यहाँ पे है, जब ही मेरा भजन तज तू अल्प आगे बढ़ेगी, शोभा वाली सुखद कितनी मंजू कुंजे मिलेगी, प्यारी छाया मृदुल स्वर से मोह लेगी अब लेगी तुझे वे, ते तो भी मेरा दुख लख वहां जहां विस न जा विश्राम लेना। ये है। यहाँ देखिए पांच प्रश्न बनाए हैं, पांचों का उत्तर देंगे आपके, प्रत्येक दो दो नंबर मिलेंगे, दो दो नंबर मिलेंगे तो आप पांच तो देंगे तो आपके कितने हो जाएंगे टोटल, टोटल आपका दस अंक आपका क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे कितने अंक मिलेंगे, दस अंक, अंक आपका क्लियर हो जाएगा। फिर यहाँ पे है आपका अथवा में वो नहीं आ रहा है तो ये आप कर दीजिएगा, सुख भोग खोजने आते सब आए तुम करने सत्य खोज, जग की मिट्टी के पुतले जन तुम आत्मा के मन के मनोज, जड़ता हिंसा स्पर्धा में भार, चेतना अहिंसा नम्र ओज, पशुता का पंकज बना दिया तुमने मानवता का सरोज। तो यहाँ पर भी उन्होंने पांच प्रश्न पूछा हुआ है और प्रत्येक प्रश्न आपका दो दो अंक का है, तो आपका दस अंक आपका ऐसे ही क्लियर हो जाएगा। बाकी लेखक कवि का जीवन परिचय आपको तैयार कर लेना है, जोन जोन से लेखक हैं और जो जो कवि हैं इनको मैं करवा दूंगा, आपको अलग से कोई भी चीज़ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारा सारा मैं इसमें ही आपको करवा दूंगा। फिर यहाँ पे है पंचलाइट बहादुर की कहानी, इस पे मैं पूरा पूरा डेडिकेटेड वीडियो लेके आने वाला हूँ। ये आपके पाँच पाँच अंकों के आपके बोर्ड में आएंगे, ये आपको मिल जाएगा। देखिए हो सकेगा कि शाम तक आपका ये अपलोड करवा दूंगा कि पंचलाइट और बहादुर की कहानी का सारांश, अधिकतम शब्द सीमा अस्सी, आपको मैं पूरा पूरा करवा दूंगा, बाहर से नहीं पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। ध्रुव यात्रा और बहादुर कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, आपका पाँच अंकों का ही रहेगा, अधिक शब्द अधिकतम शब्द सीमा अस्सी अंक है, ठीक है ना। सातवां स्वपठित काव्यखंड के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, अस्सी शब्द सीमा है, पाँच अंक का ये रहेगा। ये तो आप अपने जो आपका जिला रहेगा उसके अकॉर्डिंग इसको आप तैयार करेंगे, उसके अकॉर्डिंग तैयार करना है खंड काव्य वाला जो आपके जिले हैं। मैं बता दूंगा किस किस जिले में कौन कौन सा पूछा जाएगा, डेडिकेटेड रहेगा वीडियो। फिर संस्कृत का आप पढ़ लीजिएगा सात अंकों का, इसमें कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है उसको मैं बता दूंगा, देख लीजिएगा। देखिए ये जो पिछले साल के पेपर रहेंगे ना, एक बार आप जरूर सॉल्व कर लीजिए। लास्ट पाँच सालों का, अंतिम पाँच सालों का अगर आप पेपर तैयार कर लेते हैं ना, तो इसकी गारंटी मेरी है, इसकी मेरी गारंटी है हंड्रेड परसेंट कि आपका काम हो जाएगा और मैं करवा दूंगा। पाँच सालों में प्रत्येक में कितने सेट होते हैं, सात, सात सेट होते हैं, तो सात इंटू पाँच का मल्टीप्लाई कर दीजिए, पैंतीस वीडियो डेडिकेटेड मैं आपको ला के दूंगा। पैंतीस वीडियो, पैंतीस वीडियो हिंदी का, पैंतीस वीडियो बायोलॉजी का, पैंतीस वीडियो फिजिक्स का, पैंतीस वीडियो केमिस्ट्री का, पैंतीस वीडियो मैथ का, पैंतीस वीडियो इंग्लिश का। और अगर ये तैयार कर लेंगे ना तो 100% आप नंबर स्कोर करेंगे, 100% आप नंबर स्कोर करेंगे बिना किसी टेंशन के।
श्लोक वाला आप तैयार कर लेंगे, इसको मैं करवा दूंगा, टेंशन ना लीजिएगा। देखिए मुहावरे और लोकोक्तियाँ, ये इंपॉर्टेंट मुहावरे लोकोक्तियाँ एक ही वीडियो मैंने बता दिया था, दो अंकों का आता है। अध जल गगरी छलकत जाए कली खुंगला, पानी पानी होना, आम के आम गुठलियों के दाम, पानी पानी होना मतलब शर्म, शर्माना या शर्म हो जाना। तो ये आपके बहुत ही सिंपल है, ये आप ऐसे ही कर लेंगे, इस, इसमें ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना है यार। लास्ट में थोड़ा मेहनत कर लेंगे, थोड़ा प्रैक्टिस कर लेंगे, संधि विच्छेद हो जाएगा एक एक अंक वाला, ये मैं पूरा पूरा करवा दूंगा। देवसा का संधि विच्छेद, नाविका का संधि विच्छेद, ये एकदम फिक्स रहते हैं, बाहर से नहीं आते। आत्मनो नाम नहीं, ये सब फिक्स वाले प्रश्न हैं, तो इसको लिए आपको बहुत ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करना, ये सब मैं आपको करवा दूंगा, ठीक ना। इसको छोड़ दीजिए आप, इसको ऐसे भूल जाइए, इसको हम आपको पूरा पूरा करवा देंगे। ये तो आप पढ़ लीजिएगा, वीर रस, करुण रस, लेस रस और दोहा कुंडलिया रस छंद अलंकार, इसको आप पूरा पूरा डेडिकेटेड पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपको छः अंक आपको दिलाएगा। पूरे रस पढ़ लीजिएगा, जितने भी अलंकार पढ़ लीजिएगा, दोहा अथवा कुंडलनिया छंद लक्षण आप पढ़ लेंगे, काम हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद आपको आवेदन पत्र आपको मैं करवा दूंगा, जितने भी आवेदन पत्र है मैं आपको करवा दूंगा, इसकी टेंशन ना लीजिएगा, इसको छोड़ दीजिएगा। और नियुक्ति के लिए मैं पत्र करवा दूंगा, छह छह अंक के प्रश्न आते हैं, कितने अंक के, छह छह, तो बारह अंक आपको यहाँ से दिलवा दूंगा और नौ अंक आपका निबंध से दिलवा दूंगा, निबंध भी मैं करवा दूंगा। तो ये समझ लीजिए कि आपको हिंदी में कोई एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करना है, मेहनत कहाँ पे करना है, केवल आप दो ही चीज़ पढ़िएगा। दो चीज़ क्या पढ़ेंगे, जो संस्कृत होगा, क्या होगा, संस्कृत होगा, संस्कृत में गद्यांश पढ़ेंगे, संस्कृत में गद्यांश पढ़ेंगे और श्लोक यानी कि पद्यांश को पढ़ना रहेगा, बस यही गद्यांश पद्यांश पढ़ लीजिएगा। बाकी जो बचा हुआ है इसको मैं पूरा का पूरा करवा दूंगा। तो ये समझ लीजिए कि आपकी पूरी तैयारी जो सौ में सौ अंकों की पूरी तैयारी मैं करवा दूंगा, तो इसलिए आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बस आप अपनी पढ़ाई फोकस कीजिए, बाकी इसकी गारंटी मेरी है, पूरी पूरी तैयारी करवाने का जो हिंदी में सौ में सौ है मैं आपको दिलवाऊंगा। इसका जो Pdf है मैं टेलीग्राम चैनल SKM study भेज दूंगा, तो SKM study Telegram चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया है, जाके वहां से आप डाउनलोड कर लीजिए। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।